भारतिय सेना यानि राष्ट्र के प्रती निश्था, गौरव और अदम्य साहस की एक ऐसी मिसाल जो युद्ध और शार्थ दोनों में अपना फर्ज निभाती है और उस सेना के ताकत है वो एक-एक जवान जो जल, खल और नभ में अपनी वीरता के जोहर दिखाता है जिसकी एक अंगडाई से दीश का हर दुश्मन धर राता है पर जीत की नीव तो अमर असंख्यक बलिदानों पर रखी जाती है और अब समय है 1947 के बाद शहीद हुए उन हजारों वीरों के बलिदान के सम्मान का जिन्होंने आजाद भारत की रक्षा के लिए अपनी प्राण मत्र भूमी को समर्पित कर दिये सरकार नाने के बाद हमने वो फैसला लिया अब वो पुर्णता पर है और फरवरी महिने में बेश के बीर बलिदानियों जिन्होंने उच्च बलिदान दिया सरवच बलिदान दिया इसके लिए दिल्ली के बीचों बीच इंडिया गेट के सामने एक भव्य राष्ट्रिय समर्समारक का निर्मान किया गया है 40 एकड में फैले गोलाकार युद्ध समारक के चार चक्र है पेड़ों से बना रक्षा चक्र दिखाता है कि एक व्रिक्ष की भांती कैसे हमारे जवान भारतीय सीमाओं की रक्षा के लिए तत पर रहते हैं इसके बाद आता है त्याग चक्र जो पत्थरों से तराशी गई दो पंक्तियों का है और हर एक पत्थर अलग अलग युद्धों और सैम्य अभियानों में अपना सर्वस्वन्यों चावर करने वाले 26,000 महान बलिदानियों के नाम से रोशन हो रहा है तीसरे चक्र यानि वीर्ता चक्र में दिवारों पर बनी कांसे की कलाकृतियों में भारतिय सेना के तीनों प्रभागों की वीर्ता की कहानी अंकित है और इस मारक के बीचो बीच स्थित अमर चक्र में हैं अमर जोती जो हर भारतिय शही जवान के शाश्वत शौर्य की गाथा कहती है और यह 15 मीटर उचा स्थंप जो दिखाता है कि हमारे सशस्त्र सैन्य बलों का होसला अडिग अटल है और इस मारक के साथ एक पार्क है जो एकीस परम वीव चक्र सैन्य को की साहस की कहानी कह रहा है जिन्होंने तिरंगे की शान रखने को सरवुच्च बलिदान दिया है हमारे सुनहरे कल की खातिर अपना आज कुर्बान किया है दिन हो या राग माभार्ती पर्ण्य च्छावर हुए उसके बेटों का ये समारक हर पल भाव्यता से सराबोर है आज देश की प्रकती में उनकी वीरगती भी जमक रही है जिन्होंने हसकर अपने प्राण गवाए जो लोटके घर ना आए देश कर दो लोटके बेटों का ये जिन्होंने है